जय श्री कृष्ण फ्रेंड, आज हम ठाकुर जी के लिए इस तरह मोती का आडबंध बनाएंगे। अब हमारी गर्मियाँ शुरू हो गई है तो हम ठाकुर जी के लिए मोती का वस्त्र बनाएंगे। इस तरह आडबंध कहते हैं इसे। तो चलो हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने इसमें सबसे जो जीरो साइज का छोटा मोती आता है वो लिया है। इस तरह ये एक अलग ही डिजाइन है, ऐसी डिजाइन आपने कभी बना के नहीं देखी होगी। तो चलो हम इस तरह बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, अगर आप मेरी चैनल पर नए हैं तो पहले मेरी चैनल को Subscribe करें, बेल आइकन प्रेस करें और ऑल पर क्लिक करें ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलो हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो आडबंद बनाने के लिए मैंने इस तरह सबसे जो छोटा साइज आता है जीरो साइज में वो मोती लिया है मैंने, ऑफ वाइट मोती लिया है इस तरह। तो इस तरह ये मोती है छोटी साइज का, जीरो साइज में सबसे छोटी आती है वो साइज है। तो चलो हम आडबंद बनाना चालू, अ, स्टार्ट करते हैं। तो इस तरह पहले हमें चार मोती लेने हैं और फिर हमें ये जो दो पहले वाले मोती है उसमें सामने से नीडल इस तरह, और फिर ये दोनों मोती में से नीडल इसे, फिर हम दो मोती लेंगे, फिर इसे सामने से नीडल, और फिर उस दोनों मोती में से रिटर्न, फिर दो मोती लेंगे। तो इसी तरह हमें पहले ऊपर की लाइन कंप्लीट करनी है, फिर रिटर्न, तो इसी तरह हम दो दो मोती लेकर कंप्लीट कर लेते हैं पहली लाइन। तो इस तरह हमने पहली लाइन कंप्लीट कर ली है। मैंने इस तरह दो दो मोती पंद्रह बार लिए हैं। ये हमारी एक इंच करीबन लंबाई आई है इस तरह। अब हमें पांच मोती लेने हैं। इस तरह हमें पहला छोड़ के ये दूसरे में से निडल लेंगे, दोनों मोती के बीच में से इस तरह। हमें सिर्फ ये दोनों मोती के बीच के धागे में से नीडल लेनी है और ये जो हमारा ये पांचवा मोती है उसमें से रिटर्न नीडल इस तरह। फिर हम पांच मोती लेंगे और फिर एक छोड़ के आगे के दोनों मोती के बीच में से नीडल और फिर ये पांचवें मोती में से रिटर्न लेंगे ऐसे। तो हर बार हमें पांच मोती लेकर एक एक छोड़ के आगे के मोती के बीच में से सामने तक हमें कंप्लीट करना है इसी तरह। एक छोड़ के आगे के मोती में से फिर ये पहले वाले मोती में से रिटर्न। तो चलो हम इसी तरह यहाँ तक कंप्लीट कर लेते हैं। तो इस तरह हमने यहाँ तक कंप्लीट कर लिया है। अब लास्ट में हमें पांच मोती लेने हैं और ये जो लास्ट वाला मोती है उसके एक मोती में से नीडल इस तरह। तो इस तरह हमारा टोटल सात बार पाँच पाँच मोती आएगा ऐसे। अब हमें ग्यारह मोती लेने हैं।
टोटल ग्यारह मोती लेंगे। और ये जो हमारा ये पहला वाला मोती है वहाँ से ऊपर से नीडल और आगे के मोती में से नीडल और ये पहले वाले मोती में से, यानी टोटल हमें तीन मोती में से नीडल लेनी है इस तरह। तो इस तरह हमारा ये बनेगा। अब फिर से हमें पांच मोती लेने हैं और ये दो मोती और ये दो मोती, दोनों साइड दो दो मोती छोड़ के हमें बीच में से ऐसे नीडल लेनी है। और फिर हमने जो ये लास्ट में मोती लिया है पांचवा, उसमें से नीडल हमें सिर्फ एक मोती में से रिटर्न लेनी है और फिर से पांच मोती, फिर रिटर्न एक मोती में से। इस तरह हमें दोनों साइड दो दो मोती छोड़ के ले बीच में से नीडल लेनी है और हर बार हमें पांच मोती लेने हैं। दोनों साइड दो दो मोती छोड़ना है। इस तरह हमने जो लास्ट में पांचवा मोती लिया है उसी में से रिटर्न। तो इसी तरह हम यहाँ तक कंप्लीट कर लेंगे। ये बहुत ही प्यारी डिजाइन है आडबंध की और इजी भी है।
फिर पांच मोती और आगे के ये दो मोती छोड़ के यहाँ से नीडल, फिर एक मोती में से नीडल रिटर्न। तो इस तरह हमारी ये दो लाइन कंप्लीट होगी। फिर हमारी ये तीसरी लाइन स्टार्ट होगी। तो फिर हम पांच मोती लेंगे पहले और ये दो मोती छोड़ के और उस तरफ हमें दो मोती छोड़ना है इसे, और फिर पहले वाले मोती में से रिटर्न, फिर से पांच मोती, ये दोनों साइड दो दो मोती छोड़ के पहले वाले मोती में से रिटर्न। तो इस तरह हम यहाँ तक कंप्लीट कर लेते हैं पांच पांच मोती लेकर। तो इस तरह हमने यहाँ तक कंप्लीट किया है। अब हमें यहाँ से हमारी साइज छोटी होती जाएगी। हमें एक खास ध्यान रखना है, जिस तरफ हमने ये भाग किया है इसकी तरफ हमें छोटी साइज बनेगी। तो हमें लास्ट में चार मोती लेने हैं और ये पहला मोती छोड़ के और दूसरे मोती के दोनों के बीच में से नीडल, पहले और दूसरे, और फिर तीन मोती में से रिटर्न लेनी है नीडल हमें इस तरह ऐसे। तो इस तरह हमारी ये दूसरी तीसरी लाइन कंप्लीट होगी। और फिर से हम पांच मोती लेंगे। अब हमें पांच मोती लेने हैं और ये दोनों मोती के बीच में से नीडल, फिर एक रिटर्न। तो ऐसे हमारी जब लाइन पूरी हो तब हमें लास्ट में यहाँ चार लेने हैं। फिर जब हमारी ये लाइन स्टार्ट हो तब हमें पांच मोती ही लेने हैं। तो इसी तरह हम फिर से पांच मोती लेंगे और फिर रिटर्न, तो इसी तरह हम आगे तक कंप्लीट कर लेंगे पांच पांच मोती लेकर। ये बहुत ही बनाने में इजी है। अगर आपको कुछ समझ में ना आए तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, या आप अब इसी वीडियो को दोबारा देखेंगे तो समझ आ जाएगा। तरह फिर पांच मोती लेंगे हम और यहाँ हम एक मोती छोड़ के इस तरह नीडल लेंगे और रिटर्न हमें दो मोती में से नीडल लेनी है ऐसे। तो ये वाला हमारा भाग, ये हमारा भाग सीधा आएगा। तो हमें ये पहला मोती छोड़ के और पहले और दूसरे मोती के बीच में से नीडल लेनी है इस तरह, और रिटर्न हमें ये पांच मोती जो लिए हैं उसमें से दो मोती में से रिटर्न लेना है और फिर हम पांच मोती लेंगे, फिर पांच मोती और ये आगे के दो मोती छोड़ के यहाँ से नीडल, इस तरफ हमारा एक मोती बचेगा। फिर पांचवें मोती में से रिटर्न नीडल, जैसे हम आगे लेते थे वैसे ही। तो आपको थोड़ा यहाँ पे ध्यान देना होगा, यहाँ पे और यहाँ पे, बाकी सब बीच में सेम ही आएगा, पांच पांच मोती लेकर।
और फिर दोनों के बीच में से नीडल और ये पहले वाले मोती में से रिटर्न। तो इसी तरह हम यहाँ तक कंप्लीट कर लेते हैं। तो इस तरह हमने यहाँ तक कंप्लीट कर लिया है। और आगे जैसे हमने लास्ट में चार मोती लिए थे वैसे चार मोती लेकर ये पहले और दूसरे मोती के बीच में से नीडल लेंगे और फिर तीन मोती में से रिटर्न लेंगे। तो आपको सिर्फ इस तरह ध्यान रखना है, यहाँ जब आप आए तब हमें चार मोती लेने हैं और तीन तीन मोती में से रिटर्न। फिर हमें जब आगे नई लाइन स्टार्ट करें तब फिर से पांच मोती लेने हैं, पांच मोती और ये आगे के दोनों मोती के बीच में से दोनों साइड दो दो मोती छोड़ के और पहले वाले मोती में से रिटर्न इसे। तो इसी तरह हम आगे तक कंप्लीट कर लेते हैं पांच पांच मोती लेकर। तो अब हम यहाँ तक आ गए हैं। अब हमें इस तरह पांच मोती लेकर आगे के एक मोती छोड़ के फिर दो मोती में से रिटर्न नीडल लेनी होगी, लास्ट वाले दोनों मोती में से। तो इस तरह तो इस तरह हमारा कुछ आएगा। पहले तीन मोती, तीन मोती, तीन मोती और ये दो दो मोती बीच में। तो इस तरह हमारी ये पैटर्न बनेगी। और यहाँ इस तरह, तो यहाँ से हमारा एक एक लाइन कम होता जाएगा। तो जब हम आगे क्या कंप्लीट किया वैसे ही कर लेते हैं। फिर पांच मोती लेकर यहाँ दोनों मोती के बीच में से नीडल लेंगे इस तरह, आगे दो मोती छोड़ के यहाँ से, और लास्ट में हमें चार मोती लेकर ये मोती छोड़ के यहाँ से नीडल लेनी है। तो चलो हम यहाँ एंड तक कंप्लीट कर लेते हैं। तो इस तरह हमने यहाँ तक कंप्लीट कर लिया है। लास्ट में हमारा दो स्टेप रहे बचे हैं और फिर हम पांच मोती लेंगे और आगे जैसे लेते थे सीधी साइड में हमने यहाँ दो मोती छोड़ के और फिर पहले वाले मोती में से रिटर्न नीडल और फिर हमें चार मोती लेने हैं यहाँ तो इस तरह हमने आगे रिटर्न में ये पांच मोती लेकर ये ले लिया है। जब हम लास्ट में ये यहाँ चार मोती लेते थे, इसके जगह हम लास्ट में पांच मोती लेंगे और ये पहला मोती छोड़ के आगे के मोती में से रिटर्न नीडल इस तरह दोनों मोती के बीच में से और फिर रिटर्न दो मोती में से नीडल हम लास्ट में तीन मोती में से लेते थे, यहाँ हम दो मोती में से रिटर्न लेंगे इसे। तो यहाँ हमने पांच मोती ले लिए थे और हमने मैंने बोला था यहाँ हम फिर पांच मोती लेंगे, बट सॉरी यहाँ हमें चार मोती ही लेने हैं और आगे की तरह, और फिर तीन मोती में से रिटर्न लेंगे जैसे हम आगे कंप्लीट करते थे वैसे ही, क्योंकि लास्ट में हमारा एक स्टेप आएगा तब हम पांच मोती लेंगे। तो इस तरह तीन मोती में से रिटर्न नीडल इसे अब हम पांच मोती लेंगे, फिर पांच मोती और यहाँ एक मोती, ये दोनों मोती छोड़ के यहाँ से नीडल रिटर्न, और फिर हमें ये दो मोती में से रिटर्न लेनी है इस तरह। ऐसे हमें एक मोती छोड़ के ये दोनों मोती के बीच में से लेना है और फिर हमें ये दो मोती और फिर बीच का एक मोती छोड़ देना है और आगे के दोनों मोती में से रिटर्न लेंगे इस तरह। आप चाहे तो वैसे भी रख सकते हैं, लेकिन ये हमारा अच्छा सा पॉइंट बनेगा इस तरह। तो इस तरह हमारा ये आडबंध बन के रेडी हो गया है। अब हम यहाँ गांठ लगाकर धागा कट कर लेंगे। तो फ्रेंड इस तरह हमारा ये आडबंध रेडी हो गया है। हमने ये गांठ लगाकर धागा कट कर लिया है। तो फ्रेंड आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा ये ज़रूर कमेंट करके बताएगा और मेरी चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। जय श्री कृष्णा।